Hello everyone and welcome to the channel of KV teachers guild. तो बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग पांचवी क्लास हिंदी का एक नया पाठ शुरू करने वाले हैं, जिसका नाम है पानी रे पानी। पानी के ऊपर पाठ है, नाम से ही पता लग रहा है। और पानी के बारे में आप पांचवी क्लास में आ गए, पहली क्लास से ही आप पढ़ रहे होंगे और अलग अलग सब्जेक्ट में पढ़ रहे होंगे। और अभी तक शायद ये भी समझ गए होंगे कि क्यों आपको ये चैप्टर्स दिए जाते हैं, क्योंकि अगर आपके प्लैनेट पर, आपके ग्रह पर, पृथ्वी पर लाइफ पॉसिबल है तो उसका सिर्फ एक ही कारण है कि यहाँ पर पानी है। आप देखते होंगे मंगल पर पानी ढूंढने की बहुत कोशिश की जा रही है, अगर मिल जाता है तो वहाँ पर भी जो लोग हैं वो रह सकते हैं। तो इतना ज़रूरी है, अलग अलग रूपों में हम अलग अलग तरीके से यूज़ करते हैं कि क्या क्या स्रोत है इसके, कहाँ कहाँ से हमें मिलता है, ये सब चीज़ें हम पढ़ते रहते हैं। इसमें भी देखते हैं किस बारे में आपको बताया हुआ है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये एक नल है जहाँ से बूंद बूंद पानी आ रहा है, पूरा चल भी नहीं रहा है, और लाइन देखिए कितनी बड़ी है। तो ये कहीं ना कहीं फ्यूचर है, जिस तरीके से लोग पानी बर्बाद कर रहे हैं, जिस तरीके से पानी धीरे धीरे खत्म हो रहा है, तो आगे ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिलेगा अपने आसपास। खैर, पहला, पहली वीडियो है ये आपके पार्ट की, इसमें हम सिर्फ पार्ट को पढ़ेंगे, NCERT के क्वेश्चन आंसर्स इसकी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। आगे आने वाली कोई भी वीडियो को आप मिस ना करें, उसके लिए ज़रूरी है वीडियो के नीचे राइट साइड में देखिए रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ओके, शुरू करते हैं हम, और शुरू हमेशा की तरह शब्दार्थ से ही करेंगे। पहला शब्द है बेवक्त। बेवक्त का मतलब होता है असमय, जिसका कोई समय ही ना हो आने का। तू तू मैं मैं, तू तू मैं मैं करना होता है झगड़ा। झगड़ा लेकिन ऐसा नहीं कि मारपीट करना, तू तू मैं मैं के जो झगड़ा होता है वो वर्बली होता है, आप मुंह से किसी को कुछ बोलते हैं, वो आपको कुछ बोलता है, ऐसी बात जो आपको अच्छी ना लगे, अप्रिय लगे, उसे कहते हैं तू तू मैं मैं। अकाल, अकाल मतलब होता है भूखमरी, जहां पर लोगों के पास खाने के लिए कुछ नहीं होता, ऐसा समय उसे अकाल कहा जाता है। ये एक आपदा है, एक डिजास्टर है एक तरीके से। हक, हक मतलब अधिकार, जिस पर आप अपना हक समझते हैं, आपको लगता है कि राइट है आपका इसके ऊपर। थम जाना, रुक जाना, थमना अर्थात रुकना। विशाल, विशाल मतलब बहुत बड़ा। समृद्ध, समृद्ध मतलब होता है धनी। ओके, चलिए ये आपने देख लिए, ये कुछ चीज, ये कुछ शब्द हैं जो कि आपके पाठ में इस्तेमाल होंगे। अब पाठ पढ़ते हैं। पाठ सोलह, पानी रे पानी। ये लेख है एक, किसी ने लिखा है। कहाँ से आता है हमारा पानी और फिर कहाँ चला जाता है हमारा पानी, कहाँ से आता है, कहाँ जाता है, हमने कभी इस बारे में कुछ सोचा है? सोचा, एक सेकेंड, हम्म, सोचा तो नहीं होगा शायद, पर इस बारे में पढ़ा जरूर है। पढ़ा है ना आपने ईवीएस में। भूगोल की किताब पढ़ते समय जलचक्र जैसी बातें हमें बताई जाती है। जब आप ईवीएस पढ़ते हैं, मैं हमेशा जब भी पानी का कोई चैप्टर आता है, इनफैक्ट सेकंड क्लास से ही आपको वाटर साइकिल जरूर बताती हूँ, किस तरीके से पानी जो है एक से दूसरी जगह घूमता रहता है, तो उसको जलचक्र कहते हैं हिंदी में, वाटर साइकिल, जिसमें कि पानी जो है वो भाप बन के उड़ता है, फिर बारिश होती है, फिर नालों से फिर दोबारा समुद्र में जाता है, वहां से फिर भाप बन के उड़ता है, ये चक्र चलता रहता है।
एक सुंदर सा चित्र भी है इस पाठ के साथ। सूरज, समुद्र, बादल, हवा, फिर धरती, फिर बरसात की बूंदें और लो फिर बहती हुई नदी और उसके किनारे बसा तुम्हारा हमारा गांव, घर, गांव या शहर। चित्र के दूसरे भाग में यही नदी अपने चारों तरफ का पानी लेकर उसी समुद्र में मिलती दिखती है। यह आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से वाटर साइकिल चलता है। अलग अलग सूरज इसमें अपनी भूमिका निभाता है, समुद्र से पानी उठता है, बादल बनता है, हवा चलती है, ज़मीन तक पानी को बादलों को लेके आते हैं, फिर बारिश होती है, फिर नदी में वो पानी मिल जाता है और नदी के किनारे जो नदी का पानी है वो गांव बसा हुआ है, घर बसा हुआ है, शहर बसे हुए हैं सारे जहाँ से उनको पानी मिलता है। फिर वही नदी जाके समुद्र में मिल जाती है। फिर से चित्र में कुछ तीर भी बने रहते हैं, ये वाटर साइकिल की ही बात कर रहा है। समुद्र से भाप उठी, उठी भाप बादल बनकर पानी में बदलती है, फिर वही इन तीरों के सहारे जल की यात्रा एक तरफ से शुरू होकर समुद्र में वापस मिल जाती है, जल चक्र पूरा हो जाता है। ओके, समुद्र भाप बनी सूरज की वजह से, सूरज की धूप की वजह से भाप बनती है। ये इससे दिखाया जाता है एरो से कि भाप बन के बादल बने, बादल हवा के साथ यहाँ आए ज़मीन पर, ज़मीन पर थोड़े ठंडे हुए तो उनसे बारिश हुई, बारिश हुई तो पानी नदियों में आया, नदियों से पानी फिर समुद्र में चला गया। तो इस तरीके से एरोस के निशान से आप जल चक्र को दिखाते हैं। जब वर्कशीट करेंगे तो मैं आपको दिखा भी दूंगी एक वाटर साइकिल। यह तो हुई जल चक्र की किताबी बात, ये तो आपने सब पढ़ा हुआ है, पर अब तो हम सबके घरों में, स्कूल में, माता पिता के दफ्तरों में, कारखानों और खेतों में पानी का कुछ अजीब सा चक्कर सामने आने लगा है। कैसे देखते हैं। सब जगह, ये तो बुक में आपने पढ़ा है, लेकिन आजकल जल चक्र हर जगह देखने को मिलता है। नालों में अब पूरे समय पानी नहीं रहता। नल खोलो, नलों में सॉरी, जो घर के टैप्स हैं आपके, उनमें हमेशा पानी नहीं रहता। नल खोलो तो उस, उससे पानी के बदले सूं सूं की आवाज़ आने लगती है। पानी आता भी है तो बेवक्त, आप खोलते हो तो आवाज़ ही आती है, सिर्फ हवा जैसा निकलता है, पानी है ही नहीं क्योंकि, और आता भी अगर कभी पानी तो बेसमय आता है, कोई फिक्स टाइम नहीं है कि इस टाइम से इस टाइम तक आएगा। कभी देर रात को तो कभी बहुत सवेरे, कभी रात को आता है जब आप लोग नहीं जग रहे होते हो, कभी इतनी सुबह आ जाता है जब तक आप उठे नहीं होते हो, तो कभी भी आ जाता है। मीठी नींद छोड़कर घर भर की बाल्टियां, बर्तन और घड़े भरते फिरो। अब इतनी अच्छी नींद उस टाइम आती है, उसे छोड़ो और फिर ये बाल्टियां, बर्तन और घड़े भरते फिरो। पानी को लेकर कभी कभी कहीं कहीं आपस में तू तू मैं मैं भी होने लगती है, कहीं थोड़ा बहुत झगड़ा भी हो जाता है। रोज़ रोज़ के इन झगड़े झगड़े टंटों से बचने के लिए कई घरों में लोग नलों में, नलों के पाइप में मोटर लगवा लेते हैं। तो आपने जनरली देखा होगा कौन बार बार जाए पानी भरे झगड़ा करे, तो कुछ लोगों ने जिनके पास है पैसे उन्होंने घर में ही मोटर लगवा लिए हैं। इससे कई घरों का पानी खींचकर एक ही घर में आ जाता है। जो कई घरों में आता पहले पानी, वो अब एक ही घर में चला जाता है। यह तो अपने आसपास का हक छीनने जैसा काम है, है ना। जो पानी उनको मिलने वाला था आपने भी वो ले लिया, तो कहीं ना कहीं आपने उनका हक छीन लिया पैसे से, अपने घर में मोटर लगवा के। लेकिन मजबूरी मानकर इस काम को मोहल्ले में कोई एक घर कर बैठे तो फिर और कई घर यही करने लगते हैं। किसने देखा? मान लो किसी ने मजबूरी से लगा लिया, कोई बाहर जाने वाला नहीं था, आपने देखा कि उन्होंने मोटर लगा लिया तो फिर आप भी कर लेते हैं यही। पानी की कमी और बढ़ जाती है, फिर और ज़्यादा पानी की कमी हो गई क्योंकि कई घरों का पानी उन घरों में चला गया। शहरों में तो अब कई चीज़ों की तरह पानी बिकने लगा है। आपने जनरली देखा होगा रेलवे स्टेशन पर कई जगह पानी बिकता है। यह कमी गाँव शहरों में ही नहीं बल्कि हमारे प्रदेशों की राजधानियों में और दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और बैंगलोर जैसे बड़े शहरों में भी लोगों को भयानक कष्ट में डाल देती है। इनफैक्ट जो बड़े शहर है वहाँ पर यह समस्या ज़्यादा ही देखने को मिलती है कि लोगों के पास पानी की कितनी कमी है। तो सिर्फ ऐसा ही नहीं कि गाँव में या शहरों में ही पानी की कमी हो रही है, जो बड़े बड़े प्रदेशों की राजधानियाँ भी है वहाँ पर भी लोग पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। देश के कई हिस्सों में तो अकाल जैसी हालत बन जाती है। यह तो हुई गर्मी के मौसम की बात। कई जगह तो ऐसा होता है कि अकाल पड़ जाता है। आप जानते हैं अगर पानी नहीं होगा तो फसल नहीं उगेगी, फसल नहीं उगेगी तो लोगों को खाने को नहीं मिलेगा, अकाल आपकी स्थिति अपने आप ही बन जाएगी। ये तो गर्मी की बात है जब पानी कम मिलता है, लेकिन बरसात के मौसम में क्या होता है? लो, सब तरफ पानी ही बहने लगता है। आप कहते हो पानी की तो कमी है, जब बारिश होती है तो देखो नदियों नालों में हर जगह पानी ही पानी है। हमारे तुम्हारे घर, स्कूल, सड़कों, रेल की पटरियों पर पानी भर जाता है। देश के कई भाग बाढ़ में डूब जाते हैं। न्यूज आती है कि बाढ़ आ गई मुंबई में। यह बाढ़ न गाँव को छोड़ती है और न मुंबई जैसे बड़े शहरों को। मुंबई में तो थोड़ी सी भी बारिश हो, दिल्ली मुंबई का तो ये हाल है कि तभी बाढ़ आ जाती है। कई दिनों के लिए सब कुछ थम जाता है, सब कुछ बह जाता है जिंदगी, क्योंकि रोड पर कारें नहीं चलेगी। और शहरों में तो आप जानते हैं लोगों का काम ही यही है, दफ्तर अलग है, घर अलग है, घर में बैठ के लोग क्या करेंगे, तो उनका काम रुक जाता है। यह हालात हमें बताते हैं कि पानी का बेहद कम हो जाना और पानी का बेहद ज़्यादा हो जाना, यानी अकाल और बाढ़, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। दोनों से ही लोगों को परेशानी है। बहुत कम है पानी, अकाल पड़ गया तो भी परेशानी है, बहुत ज़्यादा हो गई, बाढ़ आ गई तो भी वो परेशानी का ही कारण है। यदि हम इन दोनों को ठीक से समझ सके और संभाल ले तो कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। दोनों को अच्छे से समझ ले और इस चीज़ से संभल जाए तो दो ना अकाल आएगा ना बाढ़ आएगी। या तो बहुत ज़्यादा पानी है या बहुत कम पानी है, दोनों के बीच में लोग परेशान हैं। चलो थोड़ी देर के लिए हम पानी के चक्कर को भूल जाएँ और याद करें अपनी गुल्लक को। जब भी हमें कोई पैसा देता था हम खुश होकर दौड़कर उसे झट से अपनी गुल्लक में डाल देते थे। बचपन में आपने देखा होगा कोई रिलेटिव आया, आप, आपको उन्होंने आपको कुछ दिया, आप जल्दी से जाके गुल्लक में डाल देते थे उसको। एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, कभी सिक्के तो कभी छोटे बड़े नोट, सब कुछ धीरे धीरे जमा होता था। फिर जब कभी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती थी तो इस गुल्लक की बचत का उपयोग आप कर लेते थे। आपको कुछ लेना है, किताब लेनी है, कोई खिलौना आपको पसंद आए, कोई ड्रेस पसंद आई तो आप अपनी गुल्लक तोड़ के ले लेते थे उसको।
हमारी यह धरती भी इसी तरह की बड़ी गुल्लक है। मिट्टी की बनी इस विशाल गुल्लक में प्रकृति वर्षा के मौसम में खूब पानी बरसाती है। जब बारिश आता है तो खूब बारिश होती है, तब लोग लेकिन पानी बचाते नहीं है, तब तो सब नालों में बह जाता है। जब कमी होती है फिर याद करते हैं। तब रुपयों से भी कई गुना कीमती इस वर्षा को हम इस बड़ी गुल्लक में जमा कर लेना चाहिए। जब बारिश हो तभी आपको उस पानी को जमा करके रखना चाहिए। हमारे गांव में, शहर में जो बड़े बड़े तालाब, झील आदि है, वे धरती की गुल्लक में पानी भरने का काम करते हैं। धरती के अंदर देखिए हो क्या गया, इसका कारण मैं बताती हूँ कि शहरों में आपने देखा होगा हर जगह पक्की सड़कें हैं। अब सड़कें पक्की है तो वो पानी को अब्जॉर्ब नहीं करती है, घर पक्के हैं, है ना, कहीं पानी को धरती सोखती ही नहीं है। धरती नहीं सोखती है तो वाटर लेवल जो है पानी के, धरती के अंदर जो पानी था, आप मोटर से उसे निकाल तो रहे हैं लेकिन अंदर तो बारिश का पानी जा ही नहीं रहा है। तो इससे परेशानी क्या हो गई है कि जो ग्राउंड लेवल है हमारा, भूमिगत जल जो है उसकी काफ़ी कमी हो गई है। और वो जैसे जैसे कम होता जाएगा, क्योंकि पीने लायक पानी वही है जो समुद्र में चला गया वो पानी खराब हो गया, क्योंकि वो क्या हो गया, एक तरीके से नमकीन हो गया है, है ना, खारा होता है वहाँ का पानी बहुत। तो वो यही कह रहा है कि धरती की गुल्लक में पानी भरने का काम हम नहीं करते, सिर्फ निकालने का काम कर रहे हैं। अब आप अपनी गुल्लक से पैसे निकालते रहो, डालो ना, तो क्या होगा, एक टाइम पे खत्म हो जाएगा ना। इसमें जमा पानी धरती के नीचे छिपे जल के भंडार में धीरे धीरे रिसकर छनकर जा मिलता है। जैसे जो पानी धरती के अंदर जाता है, अगर तालाब झील जो ये जो बने होते हैं, इनमें पानी क्या होता है, धीरे धीरे रिसता रहता है नीचे और धरती के अंदर भरता रहता है। इससे हमारा भूजल भंडार समृद्ध होता है। भूजल धरती के अंदर का जो जल है उसका जो भंडारण है वो और ज़्यादा हो जाता है, इससे धनी हो जाता है। पानी का यह खजाना हमें दिखता नहीं, लेकिन इसी खजाने से हम बरसात के मौसम बीत जाने के बाद पूरे साल तक अपने उपयोग के लिए घर में, खेतों में, पाठशाला में पानी निकाल सकते हैं। आपको भले ये जल दिखता ना हो क्योंकि धरती के अंदर इकट्ठा हो रहा है, लेकिन पूरे साल जब बारिश का मौसम चला गया, जब पानी नहीं है, प्रकृति नहीं दे रही है, तो आप इसको निकाल कर अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन एक दौर ऐसा भी आया जब हमें इस छिपे खजाने का महत्व भूल, जब हम इस छिपे खजाने का महत्व भूल गए और ज़मीन के लालच में हमने अपने तालाब को कचरे में पाट कर, बह कर, भर कर समतल बना दिया। आजकल आप देखिए तालाब कहीं मिलेंगे ही नहीं आपको। लोगों ने क्या किया, उसमें कचरा भर दिया, पूरा भरने के बाद वो बिल्कुल समतल हो गया। कहीं ऐसी जगह है ही नहीं जहाँ पानी रुक सके और रिस कर धरती में जा सके। देखते ही देखते इन पर तो कई मकान, कई बाजार, स्टेडियम और सिनेमा आदि खड़े हो गए। तरक्की के नाम पे जो लोग आजकल करते हैं कि ये तो तरक्की हो रही है, देश आगे बढ़ रहा है, तो वो सब कर दिया गया। पानी अब कहीं जाने का रास्ता है ही नहीं। इस बड़ी गलती की सज़ा अब हम सबको मिल रही है। गर्मी के दिनों में हमारे नल सूख जाते हैं और बरसात के दिनों में हमारी बस्तियां डूब जाती है। कहीं ना कहीं बाढ़ आने का कारण भी यही है कि धरती जो है वो सोख नहीं पाती और सारा पानी ऊपर ही आपको दिखता है और बाढ़ आ जाती है। इसीलिए यदि हमें अकाल और बाढ़ से बचना है तो अपने आसपास के जल स्रोतों की, तालाबों की और नदियों आदि की रखवाली अच्छे से करनी पड़ेगी।
जलचक्र हमें, हम ठीक से समझे, सिर्फ़ जलचक्र वही नहीं है जो आपने बनाया था, अच्छे से उसको गहराई से समझिए। जब बरसात हो तो उसे थाम ले, अपना भूजल भंडार सुरक्षित रखें, अपनी गुल्लक भरते रहे, तभी हमें ज़रूरत के समय पानी की कोई कमी नहीं आएगी। यदि हमने जलचक्र को ठीक से उपयोग नहीं किया तो हम पानी के चक्कर में फंसते चले जाएँगे और हालत वही होगी। ये देखिए ज़मीन बिल्कुल बंजर हो गई है क्योंकि पानी ही नहीं है, दरारें पड़ गई है है ना। ये देखिए पानी कितनी लंबी कतारें हैं। पानी एक दिन सब चीज़ों से महँगे होगा, बड़े से बड़ा आदमी जो है वो पानी खरीद नहीं पाएगा क्योंकि होगा ही नहीं, पैसों से भी नहीं मिलेगा। हक की बात, आज़ादी के बाद पिछले साठ सालों से दिल्ली में पानी की औसत मांग या खपत लगभग तीन गुना गुना बढ़ गई है क्योंकि लोग ज़्यादा चले गए हैं दिल्ली जैसे शहरों में। पर झुग्गी बस्तियों को अभी भी औसत खपत का तीस प्रतिशत पानी ही मिल पाता है। जो लोग झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, जितना उनको चाहिए उसका सिर्फ़ तीस परसेंट ही उन्हें मिल पाता है, पूरी ज़रूरत के हिसाब से पानी नहीं मिल पाता। जब ज़रूरत के हिसाब से लोगों को पानी नहीं मिलता तो उनके हक छीनते हैं। पानी सबका है, कोई इतना इस्तेमाल कर रहा है, किसी को मिल ही नहीं रहा है, तो ये तो गलत है ना। हमारे समाज में ज़रूरत ज़रूरतों से जुड़े और कौन से मुद्दे हैं जहाँ हमें बराबरी का बंटवारा नहीं दिखाई देता और कई लोगों का हिस्सा छीनकर कुछ लोगों को दे दिया जाता है क्योंकि उनके पास पैसे हैं, वो रिसोर्स अपनी अवेलेबल करा सकते हैं, मोटर लगा लेते हैं और फिर वेस्ट करते हैं। कक्षा में इस बारे में आप चर्चा ज़रूर कीजिएगा। आप किसी को देखते हैं, किसी के यहाँ पानी आ रहा है, वो जो है रोड के ऊपर छिड़क रहा है, कई लोग रोड पे पानी छिड़कते रहते हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं है, उससे आप सिर्फ पानी को वेस्ट कर रहे हैं, किसी का हक छीन रहे हैं जिनको नहीं मिलता है पानी। ठीक है, तो ये आपका पाठ था। उम्मीद है पाठ जो कहना चाह रहा है, जो इसकी मेन सीख है, वो आपको समझ में आई होगी। सो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एंड अगली जो वीडियो आएगी उसमें हम लोग इसके प्रश्नोत्तर करेंगे।